जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2023 में योगिनी एकादशी कब है, व्रत आपको एकादशी का किस दिन रखना होगा उसकी दिनांक व तिथि बताएंगे, पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पारण का शुभ समय बताएंगे, साथ ही साथ हम बताएंगे कि योगिनी एकादशी का महत्व क्या है और इस दिन क्या आपको करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उसकी भी जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी के दिन भगवान विष्णु के निमित्त योगिनी एकादशी करने का विधान है। वैसे तो साल में 24 एकादशी होते हैं, लेकिन जब पुरुषोत्तम मास या अधिक मास होता है तो एकादशी कुल 26 हो जाते हैं। वैसे तो सभी एकादशियों में नारायण समतुल्य फल देने का सामर्थ्य है। ये सभी अपने भक्तों की कामनाओं की पूर्ति कराकर उन्हें विष्णु लोक पहुंचाती है। इनमें योगिनी एकादशी तो प्राणियों को उनके सभी प्रकार के अपयश और चर्म रोगों से मुक्ति दिलाकर जीवन सफल बनाने में सहायक होती है। भगवान विष्णु की मूर्ति को ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए स्नान आदि कराकर वस्त्र, चंदन, जनेऊ, गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, तांबुल आदि समर्पित के आरती उतारनी चाहिए। पद्म पुराण के अनुसार योगिनी एकादशी समस्त पातकों का नाश करने वाली संसार सागर में डूबे हुए प्राणियों के लिए सनातन नौका के समान है। यह देह की समस्त आधि व्याधियों को नष्ट कर सुंदर रूप, गुण और यश देने वाली है। इस व्रत का फल अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने के फल के समान है। इस एकादशी के संदर्भ में श्री कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर को एक कथा सुनाई थी, जिसमें राजा कुबेर के श्राप से कोढ़ी होकर हेममाली नामक यक्ष मार्कंड ऋषि के आश्रम में जा पहुंचा। ऋषि ने योग बल से उसके दुखी होने का कारण जान लिया और योगिनी एकादशी व्रत करने की सलाह दी। यक्ष ने ऋषि की बात मानकर व्रत किया और दिव्य शरीर धारण कर स्वर्गलोक चला गया। जो लोग योगिनी एकादशी का व्रत नहीं कर पाएंगे उन्हें इस दिन भूल कर भी चावल और प्याज लहसुन का सेवन नहीं करना है। एकादशी तिथि को चावल खाना वर्जित माना गया है। इसके पीछे एक पौराणिक मान्यता है कि माता शक्ति के क्रोध से बचने के लिए महर्षि मेधा ने शरीर का त्याग कर दिया और उनका अंश पृथ्वी में समा गया। जिस दिन महर्षि मेधा का अंश पृथ्वी में समाया उस दिन एकादशी तिथि थी। अतः इसको जीव के रूप में मानते हुए एकादशी को भोजन के रूप में ग्रहण करने से परहेज किया गया।
ताकि सात्विक रूप से विष्णु प्रिया एकादशी का व्रत संपन्न हो सके। आपको बता दें कि साल 2023 में योगिनी एकादशी का व्रत 14 जून दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। व्रत का पारण आपको 15 जून को सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर दस मिनट तक कर लेना होगा। इस दिन आप भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की भी विधिवत पूजा करें, भगवान को फल फूल अर्पित करें और सच्ची श्रद्धा के साथ उनकी आरती करें। भगवान विष्णु की अनुकंपा से जहां आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा, वहीं माता लक्ष्मी की कृपा से धन के भंडार भरेंगे, आर्थिक मोर्चे पर संपन्नता बढ़ेगी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.